भंगड़ा किंग daler mehndi का छलका दर्द। Daler Mehndi ने अब सालों पुराने कबूतरबाजी के केस के बारे में बात की और बताया कि उन्हें कितना टॉर्चर किया गया इस केस के चलते। आपको बता दें कि ये बात लेट नाइन्टीज़ की है, जब daler mehndi और उनके भाई बाहर अब्रॉड में कॉन्सर्ट करने जा रहे थे और उन पर आरोप था कि वो अपने ग्रुप में 10 लोगों को डंकी बनाकर लेकर गए थे, यानी कि इलीगल तरीके से उन्हें इमिग्रेशन करवाई थी daler mehndi और उनके भाई ने, और इसी के चलते केस चला था। Daler Mehndi को दो साल jail में भी रहना पड़ा था। फिलहाल वो बेल पर आउट है और उन्होंने कहा कि jail में उनके साथ बहुत बुरा बर्ताव किया गया, उन्हें वीवीआईपी ट्रीटमेंट बिल्कुल नहीं दिया गया, उन्हें फर्श पर सोना पड़ा और उनका बीपी भी हाई रहा। उन्हें कई बार हॉस्पिटल जाकर अपना ट्रीटमेंट करवाना पड़ा क्योंकि हर रोज़ ज़मीन पर सोना पड़ता था तो पीठ में भी दर्द था। इस केस की वजह से daler mehndi की इमेज भी बहुत ख़राब हुई। इस कारण उनके हाथ से कई ब्रांड डील्स और कई सारे कॉन्सर्ट भी गए। Daler Mehndi का कहना है कि लोगों ने भी उनके साथ बहुत अच्छा खेल खेला। हमें मुंह पर कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन असल में वो साथ थे नहीं, वो बस हमारे मज़े ले रहे थे। Daler Mehndi ने कहा कि पुलिस ने सबसे पहले मेरे भाई को उठाया, फिर मेरे भाई को छुड़वाने के लिए उन्होंने मुझसे 1.5 करोड़ रुपए की डिमांड की। जब मैंने ये पैसा देने से मना कर दिया तब मुझे भगोड़ा घोषित कर दिया और सभी न्यूज़पेपर में मेरे लिए इस तरह की बात कही गई। मैं दिल्ली में था और मैंने ये बात पढ़ी, मैं बहुत हैरान रह गया। Daler Mehndi का कहना है कि इस केस में मुझे गलत तरीके से फ्रेम किया गया और इस केस की वजह से मैंने काफ़ी कुछ भुगता है।